ऊपर लाल कलर के उभरे हुए चकत्ते बन जाते हैं। ये वहाँ पर बहुत तेज़ खुजली भी होती है। वहाँ पर हिस्टामिन रिलीज़ करते हैं। हिस्टी को कम करने के लिए आप एक तो क्या कर सकते हैं, कैलामाइन लोशन जो होता है वो उपयोग कर सकते हैं। urticaria जो होती है कि एक स्किन की कंडीशन है, उससे संबंधित आपके जो डाउट है, जैसा कि आप लोगों ने कमेंट करके बताया, उसको दूर करने के लिए बनाया जा रहा है। पहली चीज़ बता दें कि इस चैनल के ऊपर जो भी कंटेंट आपको बताया जाता है वो केवल एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है। कोई भी बीमारी जो है उसके लक्षणों के आधार पर आपको खुद बीमारी का आकलन नहीं करना है, नहीं सेल्फ मेडिकेशन जो है वो लेनी है। एक और चीज़ बता दें कि कमेंट के अंदर बहुत सारे लोग जो होते हैं वो क्या कर रहे हैं, कमेंट में कोई पर्टिकुलर दवाई जो है, जो कि नाम तो मैं नहीं ले सकता, लेकिन उस दवाई के बारे में बताते हैं कि इस दवाई के कारण से urticaria ठीक हो गया, आप दवाई जो है वो लो। वो दवाई जो होती है वो आयुर्वेदिक दवाई है, वो ऑनलाइन भी मिलती है। तो हम बात करेंगे कि क्या वास्तव में वो दवाई जो होती है वो urticaria के ऊपर असर कर सकती है सबके ऊपर, या किसी किसी पर असर करती है, किसी पर असर नहीं करती। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि urticaria जो है वो होता क्या है। तो urticaria एक प्रकार की स्किन की बीमारी होती है, जिसके अंदर क्या होता है कि स्किन जो होती है उसके ऊपर लाल कलर के उभरे हुए चकत्ते बन जाते हैं। ये चकत्ते जो होते हैं वो अलग अलग साइज़ के हो सकते हैं, सिक्के के आकार से लगाकर बड़े बड़े भी हो सकते हैं। ये जो उभरे हुए चकत्ते जो होते हैं वहाँ पर क्या होती है, स्किन जो होती है वो लाल कलर की हो जाती है और साथ ही स्वेलिंग होती है और वहाँ पर बहुत तेज़ खुजली भी होती है। कभी कभी किसी किसी को हल्का फीवर जो है या बुखार वो भी आ सकता है। अब ये urticaria जो होता है ये बहुत सारे कारणों से होता है। उसी के कारण से क्या होता है कि कुछ दवाइयाँ जो होती है वो तो किसी व्यक्ति पर तो काम करती है, वही दवाई ज़रूरी नहीं है कि दूसरा व्यक्ति जो है उसके ऊपर भी काम करे। urticaria का जो मुख्य कारण जो होता है वो होता है एलर्जी होती है, कि एलर्जी जो है उसके कारण से होता है ये, ठीक है। हालांकि कुछ urticaria जो होता है वो नॉन एलर्जिक भी होता है। मेन जो कारण urticaria का वो होता है एलर्जी होता है। एलर्जी के अंदर होता क्या है कि नॉर्मली क्या होता है कि हमारी बॉडी जो होती है वो क्या करती है कि बाहर से होने वाले पार्टिकल जो होते हैं उसके अगेंस्ट फाइट करती है। होता क्या है कि कभी-कभी बॉडी जो होती है वो क्या करती है कि बाहर से आने वाले कोई भी चीज़ जो है उसको भी आप क्या मान लेती है, एंटीजन मान लेती है। मतलब जो फॉरेन पार्टिकल जो है बाहर की चीज़ जो एंटीजन नहीं होना चाहिए, जैसे पैरासीटामोल की गोली जो है वो चार लोग ले रहे हैं, या यूँ कहो कि चार लोग जो उन्होंने क्या किया परफ्यूम को लगाता है, लेकिन एक व्यक्ति जो है उसकी बॉडी ऐसी बनी हुई है कि वो परफ्यूम जो है उसके जो पार्टिकल जो है उसको क्या मान लेता है, एंटीजन मान लेता है, और उसको एंटीजन मान के उसके अगेंस्ट क्या बना देता है, वो एंटीबॉडी बना देता है। होगा क्या कि ये जो एंटीबॉडी जो होती है वो उस एंटीजन के साथ बाइंड हो जाती है और बाइंड होने के बाद ये चली जाती है स्किन जो है उसके नीचे मास्ट सेल के अंदर, और उसके बाद वहाँ पर होती है उनकी लड़ाई। और उस चक्कर में क्या होता है कि मास्ट सेल जो होता है वो हो जाता है डैमेज, और मास्ट सेल जैसे डैमेज होता है वहाँ पर हिस्टामिन रिलीज़ करते हैं। हिस्टामिन एक प्रकार का केमिकल होता है और उसके कारण से स्किन के वहाँ पर रेड व्हील जो है वो बन जाते हैं, itching होती है, स्किन में स्वेलिंग होती है या हल्का बुखार आ सकता है। किसी व्यक्ति की बॉडी जो एंटीजन किसी चीज़ को मान रही है, जैसे ये एंटीजन क्या क्या हो सकता है बॉडी या कोई ड्रग जो हो सकती है, जैसे एन ड्रग होती है, आइबुप्रोफेन है, पैरासीटामोल, एस्पिरिन है, या खाना हो सकता है जैसे एग है, फिश है, सोया है, मिल्क है, या कोई भी चीज़ हो सकती है। इन्फेक्शन हो सकता है पेट के अंदर किसी पैरासाइट का इन्फेक्शन हो उसके कारण से, या वायरल का इन्फेक्शन हो जाए जैसा फ्लू हो जाए तो उसको भी एंटीजन मान सकती है, या कोई फिजिकल जो है जैसे कि स्टिंग हो जाए या स्क्रैचेस आ जाती है, या टाइट कपड़े जो पहनते हैं, या स्किन के ऊपर कंप्रेशन आ जाए, दबाव आ जाए जैसा टाइट कपड़े पहनने के कारण से, या फिर एक स्ट्रेस होता है तनाव, जैसा तनाव के कारण से क्या होगी, स्वेटिंग होगी, और वह स्वेटिंग ज़्यादा हो रही है जैसा एक्सरसाइज करने के कारण से, या इमोशनल स्ट्रेस जो आ रहा है उसके कारण से, या ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी करने के कारण से, तो उसके कारण से भी वो हो सकता है एलर्जिक urticaria कहा जाता है। या कोल्ड जो होता है, एक्सट्रीम कोल्ड, बहुत ज़्यादा ठंडा वातावरण जो होता है, क्योंकि ज़्यादातर ये ठंडा वातावरण के कारण से होता है, इसलिए इसको शीतपित्त जो है ये भी कहा जाता है। एक सन एक्सपोजर जो है, तेज़ धूप का एक्सपोजर हो जाए स्किन के ऊपर, तो वो भी उसको एंटीजन मान लेती है। या वाटर जो है, किसी किसी की क्या होता है कि वाटर जो उससे एलर्जी हो सकती है, या वाटर के अंदर होने वाला जो क्लोरीन होता है उस क्लोरीन से एलर्जी हो सकती है, तो उसके कारण से भी ये कंडीशन हो सकती है। कभी कभी इंसेक्ट बाइट जो होते हैं, मतलब कोई कीड़ा काट लेता है या मधुमक्खी काट लेता है, उसके कारण से भी एलर्जी हो सकती है। या हाई प्रेशर जो होता है, स्किन के ऊपर दबाव लग रहा है, जैसा टाइट बेल्ट पहन रहे हैं उसके कारण से, या कोई ज्वेलरी जो है वो पहन रही है वो फ्रिक्शन कर रही है, उसके कारण से भी इरिटेशन जो है वो हो सकता है। urticaria जो होता है वो भी दो प्रकार का होता है, एक तो acute urticaria होता है और एक क्रॉनिक होता है। acute urticaria जो होता है वो ज़्यादातर एलर्जी के कारण से होता है और ये 24 आवर के अंदर ही क्या होता है, ठीक हो जाता है, मतलब 24 घंटे के बाद ही ठीक हो जाता है। मतलब ये कब होता है, जब जैसे हमारी बॉडी जो है वो किसी एलर्जन के कांटेक्ट में आती है, इमीडिएटली क्या होता है, बॉडी रिस्पॉन्स करता है उसके अगेंस्ट, और urticaria की कंडीशन जो है, itching जो है वो शुरू हो जाएगी। जैसे बॉडी जो होती है वो एलर्जन से दूर होती है, धीरे धीरे क्या होता है कि symptom जो होते हैं वो सबसाइड हो जाएंगे। मतलब फिफ्टी परसेंट urticaria जो होता है वो तो क्या होता है कि ट्वेंटी फोर आवर जो होते हैं, चौबीस घंटे उसके अंदर ही ठीक हो जाता है। किसी किसी के अंदर ये बयालीस दिन तक ज़्यादा ज़्यादा रह सकता है। तो दूसरी कंडीशन जो है वो क्रॉनिक, ज़्यादातर क्रॉनिक ऑटो इम्यून डिसीज जो है उसके कारण से होता है। ऑटो इम्यून डिसीज जो है, जैसा कि हमने प्रीवियस वीडियो में बात किया था, सोरियासिस, विटिलिगो, पेम्फिगस, ये ऑटो इम्यून से होने वाली डिसीज कंडीशन होती है। इन दो के अलावा भी एक और कंडीशन होती है, और फिफ्टी परसेंट urticaria जो होता है उसका कारण जो वो अज्ञात है, मतलब ये क्लियर नहीं है कि वो उसमें urticaria जो है वो किन कारणों से हो रहा है। अब बात करते हैं अपन urticaria जो इसके treatment के बारे में कि urticaria जो इसका treatment तो जो भी सजेस्ट कर रहा है कि पर्टिकुलर मेडिकेशन जो है उससे हमारा urticaria ठीक हो जाता है, आयुर्वेदिक है चाहे कोई भी दवाई है, तो ज़रूरी नहीं है कि वो आयुर्वेदिक कैप्सूल या सिरप जो है वो उसके भी ऊपर काम करे, क्योंकि हो सकता है कि उसको जो एलर्जी हो रही है उसका जो कारण है वो दूसरा हो सकता है, तो उसके कारण से हो सकता है कि वो दवाई जो है उसके ऊपर इफेक्टिव नहीं हो, प्रभावी नहीं हो। ज़्यादातर एलोपैथी के अंदर अगर urticaria जो होती है उसका जो डॉक्टर treatment करते हैं उसमें एंटीहिस्टामिन दिए जाते हैं, कॉर्टिकोस्टेरॉइड जो है वो दिए जाते हैं। ये सब दवाइयाँ जो है वो ओ सी टी मतलब ओवर काउंटर दवाइयाँ होती है, इसको आपको बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से सीधा मेडिकल स्टोर से नहीं लेना है, क्योंकि सभी के कुछ साइड इफेक्ट जो वो हो सकते हैं। तो आपको urticaria होने पर बेटर है कि आप डॉक्टर के पास जाके इसका जो है treatment जो है वो करवाना है।
ये कुछ नुस्खे बताते हैं कि 24 आवर के अंदर urticaria जो होता है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगा या ठीक हो जाएगा। तो अभी जस्ट बताया कि urticaria जो होता है वो दो है, एक तो acute urticaria होता है, वो तो चौबीस घंटे बाद तो अपने आप ही ठीक होने ही वाला है, ठीक है। यदि 24 आवर के बाद भी आपको urticaria जो है वो ठीक नहीं हो रहा है तो उस कंडीशन में आपको सीधा डॉक्टर के पास जाना है, उसका treatment करवाना है। उसमें क्या होगा कि डॉक्टर जो होता है वो ब्लड टेस्ट करवाएगा जिसमें इओसिनोफिल जो होती है उसकी जांच करता है। यदि इओसिनोफिल जो है वो बढ़ा हुआ मिलता है तो इम्यूनोमोडुलर जो ड्रग है वो दी जाती है। साथ ही itching को कम करने के लिए एंटीहिस्टामिन जो होती है वो ज़्यादातर दवाई जो होती है वो देते हैं। urticaria के अंदर आपको किस बातों का ध्यान रखना है कि यदि किसी व्यक्ति को लेटेक्स से एलर्जी हो रही है, मतलब लेटेक्स के प्रोडक्ट जो उससे यदि एलर्जी है या किसी चीज़ से उसको एलर्जी, उसको पता है कि मुझे इस चीज़ से एलर्जी है, जैसे कुछ खाने से है या किसी दवाई से है या कोई फूड जो है या परफ्यूम से है, तो उससे उसको दूर रहना है। इसके अलावा लेटेक्स से एलर्जी है तो उसको काजू है, कीवी है, केला है, मैंगो है, इन खानों से उसको दूरी बना के रखनी है क्योंकि उससे एलर्जी उसको हो सकती है। एक चीज़ आपको ये ध्यान रखना है, जब भी आपको urticaria हो आपको क्या करना है, उसका फ़ोटो ले ले लेना है मोबाइल के अंदर और फ़ोटो जो है आपको रखना है, क्योंकि जब भी आप डॉक्टर के पास बताने जाओगे urticaria के अंदर क्या होता है कि जो चकत्ते होते हैं वो बदलते रहते हैं। हो सकता है कि आपको जब urticaria हो रहा है तब चकत्ते का साइज जो है बड़ा हो गया, जब डॉक्टर के पास जाओ चकत्ता जो है वो क्या हो जाए, छोटा हो जाए या उसके अंदर चेंजेस आ जाए। तो और कोई डिसीज़ कंडीशन तो नहीं है स्किन की, वो पता लगाने की आपको क्या करना चाहिए, बेटर है कि आप क्या कर लो, urticaria जो भी हो रहा है उसका फ़ोटो ले लेके रखो। एक urticaria जो है वो हो रहा है तो आपको हल्के कपड़े जो है सूती कपड़े पहनने हैं, क्योंकि टाइट कपड़ों के कारण से urticaria की कंडीशन और ज़्यादा गंभीर हो सकती है। नेल आपको कट करके रखने हैं और urticaria के अंदर खुजली जो है वो नहीं करनी। खुजली जितनी ज़्यादा आप खुजाते जाओगे urticaria और ज़्यादा गंभीर होता जाएगा। खुजली को कम करने के लिए आप एक तो क्या कर सकते हैं, कैलामाइन लोशन जो होता है वो उपयोग कर सकते हैं। एक कोल्ड कंप्रेस जो है वो आप अप्लाई कर सकते हैं, मतलब बर्फ़ जो है वो कपड़े के अंदर लेना है, बर्फ़ के पीस, और उसके बाद जहाँ खुजली आ रही है वहाँ पर उसको दबाना है, इससे भी आपको इसमें आराम मिल सकता है। एक सबसे अच्छी चीज़ होती है आपको स्किन जो इसको ड्राई होने से बचाना है। दिन में कई बार आपको स्किन के ऊपर कोई भी मॉइस्चराइज़र जैसे वैसलीन है या फिर कोकोनट का ऑयल बहुत ही बेस्ट होता है, तो आपको दिन में तीन या चार बार कोकोनट का ऑयल जो है वो लगाते रहना, मतलब स्किन जो इसको ड्राई होने नहीं देना, क्योंकि स्किन ड्राई होने के कारण से आपको कंडीशन जो है वो ज़्यादा बढ़ सकती है। स्ट्रेस जो है उसको कम करना है, क्योंकि urticaria में स्ट्रेस जो है उसके कारण से urticaria ज़्यादा हो सकता है, तो आपको योगा है, मेडिटेशन जो है उसका आपको उपयोग करना है। एक खुजली जो है उसमें राहत के लिए आप एलोवेरा जो है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं कि एलोवेरा जो है उसको क्या करना है, स्किन के ऊपर लगा देना है और लगाने के बाद आधे घंटे के लिए छोड़ देना है। आधे घंटे बाद आपको हल्का गुनगुना, मतलब बहुत ही कम गर्म पानी जो है उससे आपको क्या करना है, नहा लेना है। और नहाने के बाद फिर उसके ऊपर क्या करना है, अच्छे से नारियल तेल जो है उसकी मालिश कर देनी है ताकि स्किन जो उसके अंदर मॉइस्चराइजर आ जाए। इससे भी आपको क्या मिल सकता है, खुजली के अंदर जो है वो थोड़ी राहत मिल सकती है। यदि 24 आवर के अंदर भी आपको इससे आराम नहीं मिलता है तो आपको किसी स्किन स्पेशलिस्ट जो होता है उसके पास जाना है, उससे आपको treatment करवाना है। तो ये था urticaria जो है उससे संबंधित आपके जो डाउट थे उसको दूर करने का प्रयास किया गया। अगले वीडियो में आपके कुछ और डाउट होंगे जो आप कमेंट करके बताओगे तो उसको हम दूर करने की कोशिश करेंगे। Okay, thank you.